Hello everyone, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का KrishPrashant Joshi official channel पर। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ आइसक्रीम, वो भी रबड़ी वाली। और गर्मियों के दिनों में बच्चे बड़ों सभी को पसंद आती हैं। और गर्मियों के मौसम में आपको पता है ठंडा ठंडा खाने का बहुत मन करता है, तो घर पर हम इस तरीके से रबड़ी वाली आइसक्रीम बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें थोड़ा सा पानी इसलिए डाल रही हूँ ताकि दूध चिपके नहीं। तो यहाँ पर हम दूध डाल रहे हैं, वो दूध है काऊ मिल्क का। अब हम दूध में उबाल आने देंगे तो हम पास का काम कर लेते हैं। तब तक मैंने बादाम भिगोई थी, तो इसके छिलके हटा के इसको मैं बारीक कर देती हूँ, क्योंकि हम जो आइसक्रीम बना रहे हैं उसमें डालेंगे। तो यहाँ पर दूध का उबाल आ गया है और अभी मैंने जो बादाम को बारीक किया था वो इसके अंदर डाल दी है। उसके बाद मैं थोड़ा इलायची पाउडर डालूँगी। इलायची पाउडर डालने के बाद एक तपेले में मैं यहाँ पे थोड़ा सा चीनी को मेल्ट कर रही हूँ। तो चीनी को अच्छे से मेल्ट करने के बाद हम दूध में जो उबाल आया था उसका थोड़ा थोड़ा करके उसको डालेंगे, ताकि जो हमारी चीनी है और दूध है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इस तरीके से हमें दूध और चीनी को अच्छे से मिक्स करना है। देखो कैसा कलर आया है, बहुत ही अच्छा कलर आया है, दिखने में भी, भी अच्छी लगती है और टेस्ट भी अच्छा आता है। तो यहाँ पर मैंने इसको गैस को बंद कर दिया है, क्योंकि हमारी जो रबड़ी है वो बन के तैयार हो गई है और यहाँ पर ठंडी भी हो गई है। तो इस तरीके से मैंने एक बॉक्स, टिफ़िन बॉक्स मेरे पास पड़ा था, तो उसमें मैंने इसको डाल दिया है और अभी मैं इसको सिल्वर फॉइल से अच्छे से कवर कर दूँगी। तो यहाँ पर मैंने अच्छे से इसको कवर कर दिया है और इस पर ढक्कन भी लगा दूँगी। और अब हम फ्रिज में इसको रख देंगे सात से आठ घंटे के लिए। फिर इसको देखना भी नहीं है हमें। तो फिर इसके बाद सात आठ घंटे के बाद मैंने आइसक्रीम को देखा तो इस तरीके से मेरी आइसक्रीम बनके तैयार हो गई है। तो फाइनल रिजल्ट आप देख सकते हो कि रबड़ी वाली आइसक्रीम हमारी तैयार हो चुकी है। अब इसका हम थोड़ा सा डेकोरेशन करेंगे। तो इस तरीके से हम इसको डेकोरेट करेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसको बादाम से किया है। तो इस तरीके से हमारी आइसक्रीम तैयार हो गई। कैसा लगा आपको मेरा वीडियो? पसंद आया हो तो लाइक करें।